इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के बारे में और साथ ही साथ उनसे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। सबसे पहले बात करने वाले हैं आईएक्स के बारे में, जहां पर एक बड़ी अपडेट्स आज के दिन आते हुए देखने को मिल रही है। पिछले एक महीने में आईएक्स ने भी काफ़ी अच्छे रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। लगभग दो सौ पैंतालीस रुपये के हाई बनाने के बाद में शेयर्स के अंदर अगेन हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। लेकिन इसी बीच anil singhvi और साथ ही साथ संजीव भसीन की तरफ से एम्फेसिस और आईएक्स को लेकर गुड रिटर्न्स की यहां पर बात करी गई है, यानी कि ये दोनों शेयर्स आपको शॉर्ट टर्म में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे सकते हैं। और साथ ही साथ anil singhvi और संजीव भसीन का कहना है कि आईटी स्टॉक्स भी अब बुलिश वे में जाते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो आईएक्स को यहाँ पर टॉप पिक्स दिया गया है, जिसमें अगर रीजन की बात करें तो आप देख सकते हैं IIFL director expected the volumes of the company will be surprising and the fourth quarter financial year two thousand twenty two earnings will report the highest number ever in its history. He sees around a 5% upside in the stock with a target of rupees 242 to 245 per shares and a stop loss of rupees 227 per shares. तो इन रेजिस्टेंस और स्टॉप लॉस को ध्यान में रखते हुए आप शॉर्ट टर्म में आईएक्स के अंदर खरीदारी करते हुए चल सकते हैं। बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर्स के बारे में, जिसका नाम है KPIT Technologies Limited। आज के दिन KPIT के अंदर अगेन हमें लगभग 5% तक की गिरावट देखने को मिल रही है। शेयर अगेन कंसोलिडेट करते हुए देखने को मिल रहा है, लेकिन इस शेयर्स के अंदर अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो चार सौ नब्बे रुपये के स्टॉप लॉस को ध्यान में रखते हुए आप अपने रिस्क को यहां पर मैनेज कर सकते हैं। KPIT Technologies company financially काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो यदि आपने KPIT के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो लॉस में आपको अपनी पोजीशंस को स्क्वायर अप बिल्कुल भी नहीं करना है। यहाँ पर आप अपनी पोजीशंस को लॉन्ग टर्म पर्पज से होल्ड करते हुए चल सकते हैं। बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर्स के बारे में, जिसका नाम है रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड। रिलायंस इंडस्ट्री को लेकर भी एक बड़ी अपडेट्स आज के दिन निकल कर आ रही है। आप देख सकते हैं आज के दिन रिलायंस इंडस्ट्री के अंदर भी हमें लगभग 1.92% की यानी कि ऑलमोस्ट 50 पॉइंट्स की गिरावट रिलायंस इंडस्ट्री के अंदर भी देखने को मिल रही है। लेकिन आज के दिन कुछ बड़े फंड हाउसेस ने रिलायंस इंडस्ट्री को लेकर काफ़ी बड़े टारगेट दिए हैं। आईसीआईसीआई डायरेक्ट फर्म की तरफ से short term target Reliance industry के अंदर दो हज़ार छह सौ पिचासी रुपये के दिए गए हैं। करंट प्राइस पर बाय की रेटिंग यहां पर दी जा रही है। इसी के साथ में अगर एडलिव्स की बात करें तो एडलिव्स का भी मानना है कि रिलायंस इंडस्ट्री जिस प्रकार से न्यू एनर्जी के ऊपर रोल आउट लेकर आ रही है, यानी कि ग्रीन एनर्जी के ऊपर करा-, काम कर रही है, कंपनी आने वाले एक साल में बहुत तेजी से अपने बिजनेस को एक्सपांड कर सकती है। जी हाँ दोस्तों, लगभग 13 बिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्टमेंट हमें न्यू एनर्जी के अंदर आते हुए देखने को मिलने वाला है।
और जिस ज़ीरो एमिशन स्केल पर कंपनी काम कर रही है, इससे इस कंपनी को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। रिलायंस इंडस्ट्री को लेकर यहाँ पर एल की तरफ से जो टारगेट प्राइस सेट किए गए हैं वो तीन हज़ार दो सौ पाँच रुपये पर शेयर के फिक्स किए गए हैं। तो डेफिनेटली कंपनी फंडामेंटली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो यदि आपने भी रिलायंस इंडस्ट्री के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है या फिर आप इन्वेस्टमेंट करने का मन बना रहे हैं तो इस शेयर्स को आप अपने पोर्टफोलियो के अंदर ऐड करते हुए चल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कल के दिन के लिए जो इंपॉर्टेंट शेयर्स आपके टॉप पिक्स पर रहने वाले हैं, जिन्हें आप अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करते हुए चल सकते हैं और जहां पर आपका मन करे वहां पर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जिस लिस्ट में हमारे सबसे पहले जिस शेयर्स का नाम है उसका नाम है इन्फोसिस लिमिटेड। कल के दिन कंपनी अपने क्वार्टर फोर के अर्निंग्स भी डिक्लेयर करने वाली है। इन्फोसिस लिमिटेड लॉन्ग टर्म में आपको लगभग पाँच हज़ार रुपये तक के भी रिटर्न्स बनाकर दे सकता है। सेकेंड शेयर्स की बात कर लेते हैं जिसका नाम है H C L technologies limited. IT sector में हमें हमेशा से इन्फोसिस, विप्रो और साथ ही साथ एच सी एल टेक के अंदर काफ़ी बड़ी कॉम्पिटिशन्स देखने को मिलती रहती है, लेकिन ये दोनों ही शेयर्स अलग अलग पैरामीटर्स के हिसाब से हैं, तो एच सी एल टेक के अंदर भी आप इन्वेस्टमेंट करते हुए चल सकते हैं। बात करें नेक्स्ट शेयर्स के बारे में जिसका नाम है आवास फाइनेंशियर्स लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, मात्र चौबीस सौ रुपये का शेयर्स, जहां पर आज के दिन आपको लगभग साढ़े चार परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। शेयर्स के अंदर अब 50 डे मूविंग एवरेज सपोर्ट का स्टॉप लॉस काफ़ी ज़्यादा काम कर रहा है, जहां पर तेईस सौ पचास रुपये के स्टॉप लॉस को ध्यान में रखते हुए आप अपने रिस्क को मैनेज कर सकते हैं। ये कंपनी भी आपको लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे सकती है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर्स के बारे में जिसका नाम है Larsen and Toubro Infotech limited. जी हाँ दोस्तों, एल एन टी की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पर। आज के दिन आपको एल एन टी के अंदर भी ऑलमोस्ट ढाई से पौने तीन परसेंट तक की प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है, लेकिन एल एन टी भी आपको लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे सकता है, तो इस शेयर्स को भी आप अपने पोर्टफोलियो के अंदर ऐड करते हुए चल सकते हैं। मार्केट में हो रही लगातार गिरावट का आप बेनिफिट उठा सकते हैं और इन क्वालिटी स्टॉक्स को आप अपने पोर्टफोलियो के अंदर ऐड करते हुए चल सकते हैं। बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर्स के बारे में, जहां पर आज के दिन भी आपको दो परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। कंपनी का नाम है एवेन्यू सुपरमार्ट्स लिमिटेड। चार हज़ार पिचासी रुपये की प्राइस पर शेयर्स अभी आपको देखने को मिल रहा है। अगर आपने इस शेयर्स के अंदर अपर लेवल से यानी कि पैंतालीस सौ या फिर अड़तालीस सौ रुपये के लेवल से भी एंट्री ले रखी है तो लॉस में आपको अपनी पोजीशंस को स्क्वायर ऑफ बिल्कुल भी नहीं करना है। हालांकि इस शेयर्स के ऊपर थोड़ा सा प्रेशर अभी हमें इसलिए भी देखने को मिल रहा है क्योंकि महाराष्ट्र में डीमार्ट के जो इनका जो आउटलुक है वहाँ पर जो प्रोटेस्ट चल रहा है उसको लेकर भी शेयर्स के ऊपर हमें प्रेशर आते हुए देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर आप एवेन्यू सुपरमार्ट्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो चार हज़ार रुपये के लेवल्स पर आप यहाँ पर बाय ऑन डिप करते हुए चल सकते हैं।
बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर्स के बारे में, जिसका नाम है L N T technology services limited. मात्र पैंतालीस सौ पंचानवे रुपये का ये शेयर्स काफ़ी अच्छे रिटर्न्स ऑलरेडी पास्ट में अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दे चुका है। आज के दिन भी हमें शेयर्स के अंदर लगभग 200 पॉइंट की गिरावट देखने को मिल रही है। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर यहाँ पर अभी भी अपनी पोजीशंस को होल्ड करते हुए चल सकते हैं। बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर्स के बारे में, जहां पर कल के दिन आप नज़र बनाए रख सकते हैं, जिसमें कोफोर्ज लिमिटेड का नाम भी यहां पर मैं ऐड करना चाहूँगा। ये कंपनी भी फंडामेंटली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हमें देखने को मिलती है। तो कोफोर्ज के अंदर भी अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो नो डाउट तीन हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये के लेवल्स पर आप इस शेयर्स के अंदर भी खरीदारी करते हुए चल सकते हैं। बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर्स के बारे में, जिसका नाम है रिलैक्सो फुटवियर लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, रिलैक्सो फुटवियर लिमिटेड भी आने वाले लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स आपको बनाकर दे सकता है। आज के दिन इस शेयर्स के अंदर भी आपको ढाई परसेंट तक की गिरावट देखने को मिल रही है। ये कुछ क्वालिटी स्टॉक्स मैंने आपके सामने प्रेजेंट किए हैं, जहां पर कल के दिन आप नज़र बनाए रख सकते हैं और कल इन्वेस्टमेंट करते हुए चल सकते हैं। LIC के IPO को लेकर एक बड़ी अपडेट्स यहां पर निकल कर आ रही है। आप देख सकते हैं सबसे बड़ा अपडेट्स यहां पर आज के दिन का यही निकल कर आ रहा है, जो कि LIC के IPO से रिलेटेड है। 25 से 29 अप्रैल के बीच में LIC का IPO के खुलने की यहाँ पर एक्सपेक्टेशंस लगाई जा रही है। सेबी में कल फाइल होगा UDRHP, जिसमें LIC IPO की डेट, प्राइस बैंड डिसाइड करी जाएगी। तो कल का दिन यानी कि 13 अप्रैल का दिन LIC IPO के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो यदि आप भी LIC के IPO के अंदर अप्लाई करने के लिए एक्साइटेड हैं तो कल आपको ऑफिशियली बड़ी अपडेट्स आते हुए देखने को मिलने वाली है। तो LIC IPO के अंदर अप्लाई करने के लिए आपके पास डीमेट अकाउंट्स होना कंपलसरी है। तो यदि आपने अभी तक डीमेट अकाउंट ओपन नहीं करा रखा है तो इंडिया के लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म Upstox के ऊपर आप अपना फ्री डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड। साथ ही साथ अगर आपकी इन शेयर से रिलेटेड कोई क्यूरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। Thank you for watching.